Hello friends, welcome to EduACS, your education mentor. So friends, आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं पंजाब स्टेट के बारे में। फ्रेंड्स, पंजाब ने अपनी ऑफिशियल वेबसाइट bfuhs.ac.in पर एक प्रोस्पेक्टस रिलीज़ किया है जो कि आपका MBBS and BDS के लिए है, न्यू academic सेशन आपका 22-23 के लिए। तो फ्रेंड, आज हम उसी प्रोस्पेक्टस के बारे में बात करेंगे। इस प्रोस्पेक्टस में फ्रेंड आपकी सीट्स आई हैं, सीट्स के साथ साथ कैंडिडेट की क्या इस बार काउंसलिंग का प्रोसीजर रहने वाला है, काफ़ी न्यू डिटेल्स भी आई हैं और प्लस आपका एनएमसी के बिल के रिगार्डिंग भी फ्रेंड इन्फॉर्मेशन आई है पंजाब में कि एनएमसी का जो बिल है वो आपका पंजाब में इम्प्लीमेंटेशन हुआ है या उसका नहीं हुआ है, या हुआ है तो कितने परसेंट का इम्प्लीमेंट वहाँ पे हुआ है। तो इस साल आपके क्या चार्जेस रहने वाले हैं, चाहे वो फीस के हों, आपके हॉस्टल मैस के हों या आपके अदर चार्जेस हों, और आपके जो थ्री सीट्स होती हैं पंजाब में, चाहे वो आपकी पंजाब की गवर्नमेंट हो, सेमी गवर्नमेंट हो या आप मैनेजमेंट की सीट हो, उसके बारे में फ्रेंड आज हम यहाँ पे बात करेंगे। सो आइए फ्रेंड्स हम यहाँ पे स्टार्ट करते हैं। ये ऑफिशियल वेबसाइट है, इसका फ्रेंड ऑफिशियल फर्स्ट नोटिस है। लास्ट ईयर का सारा डाटा यहाँ से रिमूव कर दिया गया है। न्यू academic सेशन का पहला नोटिस जो यहाँ पे आ चुका है। आप फ्रेंड इसको जब क्लिक करेंगे तो फ्रेंड क्लिक करने के बाद आपका ये यहाँ पर ओपन हो जाएगा। ये फ्रेंड ओपन हो जाएगा तो देखिए फर्स्ट पेज पे जो डिटेल है वो वही डिटेल है कि कौन एमबीबीएस की काउंसलिंग के लिए एलिजिबल है। तो फ्रेंड वही बच्चे एमबीबीएस की काउंसलिंग के लिए एलिजिबल है जो कि अच्छे मार्क्स ला पाते हैं या क्वालिफाइंग हो जाते हैं। तो पंजाब ने भी यही बोला है कि अगर आपके गवर्नमेंट के लिए मार्क्स हैं तो आपको गवर्नमेंट सीट मिलेगी, सेमी गवर्नमेंट के लिए सेमी गवर्नमेंट मिलेगी, और अगर आपको मैनेजमेंट के लिए मार्क्स है तो मैनेजमेंट की सीट मिलेगी। साथ ही साथ फ्रेंड हम फर्स्ट बात कर लेते हैं कि पंजाब, देखिए आप सब जानते हैं पंजाब एक क्लोज स्टेट है। पंजाब में अदर स्टेट के कैंडिडेट जो हैं वो काउंसलिंग नहीं कर सकते हैं, ओनली जो पंजाब के कैंडिडेट हैं वही पंजाब में काउंसलिंग कर सकते हैं। अगर आप पंजाब में काउंसलिंग करना चाहते हैं अदर स्टेट के होकर के तो आपके पास सिर्फ दो ऑप्शन होते हैं। फर्स्ट होता है आपके पास कि आपकी माइनॉरिटी होनी चाहिए, आपकी क्रिश्चियन माइनॉरिटी होनी चाहिए, क्योंकि एस जी आर टी और हम एस जी आर डी और हमारा सी एम सी लुधियाना, इसमें माइनॉरिटी की हमारी जो है ब्रांच चलती है, माइनॉरिटी के कॉलेज है, माइनॉरिटी के कैंडिडेट इसमें एडमिशन ले सकते हैं। और इसमें भी फ्रेंड आप जानते हैं सीएमसी में टू ए से लेके टू जी तक के आपकी माइनॉरिटी की ब्रांचेस रहती हैं, जिसमें आपकी अलग अलग डिफरेंट स्टेट आते हैं। जैसा कि आपका टू ए पंजाब में आता है, टू ए जो कैटेगरी है वो आपकी पंजाब में आती है। ऐसे टू बी से लेके टू जी तक आपकी अदर अदर स्टेट में आती है, जो कि फ्रेंड आपकी जब सीएमसी लुधियाना की वीडियो आएगी तो उसमें आपको ब्रीफली बताया जाएगा कि कौन सी कैटेगरी किस आपकी स्टेट में आती है। तो आइए फ्रेंड हम स्टार्ट करते हैं। तो देखिए the candidate should be a bonafide residents of Punjab. Punjab की काउंसलिंग के लिए वही गवर्नमेंट काउंसलिंग के लिए या प्राइवेट काउंसलिंग के लिए या सेमी गवर्नमेंट के लिए वही कैंडिडेट एलिजिबल हैं जो बोनाफाइड रेजिडेंट्स हैं आपके पंजाब के। The resident status of Punjab state shall be taken in terms of Punjab government department of personnel and administrative परफॉर्मर्स। तो फ्रेंड इन्होंने वही डिटेल दी है आप, आपको कि जिनके पास बोनाफाइड रेजिडेंस हैं पंजाब के वो काउंसलिंग के लिए एलिजिबल हैं। In addition the following categories of candidate are also eligible for admission. अगर आप हम जिसकी अभी अर्लियर बात कर रहे थे कि आप किसी अदर से जाना चाहते हैं पंजाब में, तो फ्रेंड आप या तो वार्ड ऑफ डिफेंस पर्सनल, जो वार्ड ऑफ डिफेंस के बच्चे होते हैं, कैंडिडेट होते हैं पर्सनल पोस्टेड इन पंजाब, तो उसके थ्रू जा सकते हैं। Candidate seeking admission under NRI category, NRI category के थ्रू आप जा सकते हैं कि अगर आपको स्पॉन्सर कौन कर रहा है, आपका रिलेशन उससे क्या है, आपके पास सारे प्रॉपर आपका एम्बेसी के सारे डॉक्यूमेंट्स हैं, तो आप एनआरआई के थ्रू जा सकते हैं। पंजाब में candidate belonging to minority community, जिसकी अभी हम बात कर रहे थे कि अगर कैंडिडेट माइनॉरिटी कम्युनिटी से बिलोंग है तब भी वो पंजाब की काउंसलिंग के लिए एलिजिबल होता है, लेकिन उसके लिए फ्रेंड आपका जो कट ऑफ होती है वो आपकी डिफरेंट होती है, जिसके बारे में हम अभी आगे यहाँ पर बात करेंगे। और आपका चिल्ड्रन वार्ड ऑफ डिपेंडेंट्स, ये उनके लिए कि चिल्ड्रन वार्ड्स ऑफ डिपेंडेंट्स जिसके हम अभी ए वाले पॉइंट की बात कर रहे थे। तो फ्रेंड ये हमारा हो गया। सेकंड यहाँ पे आपको एडमिशन कमेटीज़ वगैरह दी गई हैं और आपको यहाँ पे चेयरमैन कौन है और आपके मेंबर्स कौन हैं, चाहे वो बीडीएस के लिए हों, एमबीबीएस के लिए हों, यूनिवर्सिटीज़ के, वो बताया गया है। फ्रेंड एक न्यू डिटेल है इसमें कि procedure for filling left over seats. आप जानते हैं कि जब हमारी फर्स्ट राउंड की, सेकंड राउंड की, मॉपअप राउंड की सीट्स फिल हो जाती हैं, काउंसलिंग डन हो जाती है, उसके बाद जब कुछ वैकेंट सीट रहती हैं तो वो वैकेंट सीट जो भी कॉलेज होता है, जिस कॉलेज में सीट्स जो है वो वैकेंट रह गई हैं, वो पर्टिकुलर कॉलेज अपने काउंसलिंग कराता है। तो फ्रेंड इस बार इन्होंने प्रोस्पेक्टस में साफ मना कर दिया है कि जितने भी जितने भी कॉलेजेस हैं वो अपनी वैकेंट सीट होने पर पर्टिकुलर काउंसलिंग नहीं कराएंगे इंस्टीट्यूट। जो काउंसलिंग है पूरी बाबा फरीद यूनिवर्सिटी ही हैंडल करती है पंजाब की, और बाबा फरीद फरीद यूनिवर्सिटी ही आपकी लास्ट ऑफ सीट तक आपकी हैंडल करेगी। कोई भी इंस्टीट्यूट अपना फ्रेश एप्लीकेशन खुद से नहीं करेगा। यहाँ पे फ्रेंड आपकी अपीलेट अथॉरिटी वहाँ की अथॉरिटी है, उसके बारे में बताया गया है। अब फ्रेंड हम यहाँ पे फ़ीस की बात कर लेते हैं। तो फ्रेंड देखिए ये सेकंड पेज है हमारा, ये लास्ट ईयर की आपकी फ़ीस है, ये फ़ीस आपकी लास्ट ईयर सितंबर में आई थी 21 की। तो हम इससे कंपैरिजन करेंगे कि फ़ीस में क्या चेंजेस आए। तो फ्रेंड आप यहाँ देख सकते हैं लास्ट ईयर गवर्नमेंट की जो फीस थी वो वन लाख फिफ्टी एट थाउजेंड थी, और इस साल जो आपकी गवर्नमेंट के लिए फ़ीस है वो one lakh sixty six thousand fees है। और आप सभी जानते हैं कि पंजाब में टेन परसेंट का एनुअल ईयर जो है वो इंक्रीमेंट होता है। फर्स्ट ईयर अगर आपकी ट्यूशन फीस जो है वन लाख सिक्सटी सिक्स थाउजेंड जा रही है तो सेकंड ईयर आपकी वन एटी टू थाउजेंड जाएगी, third year one ninety eight thousand and fourth year two lakh fifteen thousand and fifth year आपकी वन लाख वन थाउजेंड जाएगी। फ्रेंड और इसका हम अगर ओवरऑल करते हैं गवर्नमेंट का तो आपका eight lakh sixty two thousand आपका पा-, पाँच साल का आपकी एनुअली फ़ी और टोटल ऐड करके आ रही है। हॉस्टल मेस आपका इसमें अलग से होगा। तो फ्रेंड देखिए यहाँ पे आपकी 58 से 66 हो गई है, आपका यहाँ पे 58 से 66।
एट थाउजेंड का जो है वो आपका यहाँ पे इंक्रीमेंट हुआ है फ़ीस में। और अभी हम ऐसी बात करते हैं हॉस्टल की, अगर हम बात करें तो including room rent, hostel fee में फ्रेंड देखिए हॉस्टल चार्जेस में आपका क्या क्या आ गया, रूम रेंट आ गया, इलेक्ट्रिसिटी के चार्जेस आ गए, और आपका जो यूटिलिटी बिल होता है, यूटिलिटी बिल में आप सब जानते हैं वाटर बिल वगैरह, ये सारी आपकी छोटी छोटी चीज़ें आ जाती हैं। इसमें भी आपका एनुअली फाइव परसेंट का जो इंक्रीमेंट है वो होगा, एनुअली फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट होता है और इस साल से भी होगा। For admission to private institute university government quota fifty percent. आप जानते हैं कि पंजाब में ऐसा है कि जो प्राइवेट कॉलेज, जो वहाँ के कॉलेजेस हैं, प्राइवेट कॉलेजेस हैं, उनमें भी उनमें भी सीट्स हैं कि उनमें भी कैंडिडेट जो है वो एडमिशन ले सकते हैं अगर उनके जो स्कोर हैं उसके बेस पे रैंक और स्कोर आ रहे हैं तो। तो फ्रेंड देखिए गवर्नमेंट कोटा फिफ्टी परसेंट वाला जो है सेमी गवर्नमेंट जिसे कहते हैं, उसकी फ्रेंड लास्ट ईयर की फ़ीस अगर हम कंपैरिजन करते हैं तो आपकी three lakh sixty eight thousand थी गवर्नमेंट कोटा की, ठीक है। तो आपकी three lakh sixty eight thousand थी, इस साल आपकी three lakh eighty six thousand five hundred जो है आपके चार्जेस वो यहाँ पर हो गए हैं। आपकी फ़ीस में आप फ्रेंड देख सकते हैं यहाँ पे इंक्रीज़ हो गई है फ़ीस आपकी। और आप टेन परसेंट इंक्रीमेंट के हिसाब से अगर हम जोड़ते हैं तो सेकेंड ईयर आपकी four lakh twenty four thousand, third year आपकी four lakh sixty three thousand, fourth year आपकी five lakh two thousand and fifth year आपकी two lakh seventy thousand. And overall अगर हम जोड़ते हैं सेमी गवर्नमेंट का तो आपका twenty lakh forty five thousand की ट्यूशन फीस आपकी फर्स्ट टू फिफ्थ ईयर तक की फाइव ईयर की फाइनली बैठेंगी इस साल आपकी। और फ्रेंड ऐसे हम मैनेजमेंट की बात करते हैं कि आप कैंडिडेट मैनेजमेंट में जा रहे हैं, अपने ही स्टेट के प्राइवेट कॉलेज में जा रहे हैं, तो फ्रेंड उसमें आपकी जो फीस होगी वो आपकी जो लास्ट ईयर थी nine lakh forty five thousand थी, लेकिन इस ईयर से फ्रेंड आपकी nine lakh ninety two thousand जो है वो आपके चार्जेस जो फीस के हैं वो होंगे। इसमें भी फ्रेंड आप देख सकते हैं कि इंक्रीज़ हो गई है, फोर्टी फाइव से आपकी यहाँ नाइन्टी टू थाउजेंड की इस साल जो है फीस वो हो गई है। इंक्रीमेंट के हिसाब से देखें तो सेकंड ईयर में आपकी ten lakh ninety two thousand जाएगी, थर्ड ईयर में eleven lakh ninety one thousand, fourth year में twelve lakh ninety thousand and fifth year में आपकी six lakh ninety five thousand जाएगी। एंड ओवरऑल जब हम लगाएंगे इसका ट्यूशन फी का ओवरऑल तो इसमें आपकी fifty two lakh sixty thousand fees रहेगी। और फ्रेंड आप जानते हैं कि पंजाब में जो S G R D college है और आपका सी एम सी लुधियाना वाला कॉलेज है, उसमें माइनॉरिटी के कैंपेन चलते हैं, माइनॉरिटी के थ्रू, कम्युनिटी के थ्रू बच्चे जाते हैं, तो उसकी फ़ीस फ्रेंड इन्होंने इन दो कॉलेजेस की फ़ीस आगे डिफरेंट वन वन कॉलम में दी है, जिसकी हम आगे बात करेंगे। तो आइए फ्रेंड हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आपको यहाँ पे बी डी एस की दी गई है। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एन आर आई कैंडिडेट की। तो फ्रेंड एन आर आई कैंडिडेट की इन्होंने एनुअली नहीं दी है, इन्होंने ओवरऑल कोर्स का दिया है कि आपकी जो फीस है फुल कोर्स की वो कितनी रहेगी। तो जो एनआरआई कैंडिडेट है उनका जो पूरा बजट रहेगा फाइव ईयर का वन लाख टेन थाउजेंड आपकी जो पूरी फीस है, फीस फुल कोर्स जो आपकी फीस रहेगी सारे फाइव ईयर की।
वो आपकी one lakh ten thousand dollar रहेगी एनआरआई कैंडिडेट के लिए एमबीबीएस में। बीडीएस में फोर्टी फोर थाउजेंड है। अभी हम आगे यहाँ पे बात करते हैं fees for S G R D Amritsar का जो कॉलेज है जिसकी हम अभी ऊपर बात कर रहे थे, उसके लिए डिफरेंट कॉलम दिया गया है। तो फ्रेंड इसमें भी आपका मैनेजमेंट की जैसे ही फीस है nine lakh ninety two thousand fees रहेगी आपकी। इसमें टेन परसेंट का आपका एनुअली इंक्रीमेंट होगा, M B B S and B D S both दोनों के लिए होगा। और आपका ये पूरा पैकेज जो है इसका भी फ्रेंड आपका fifty two lakh sixty sixty thousand का फीस जो है सारे साल की ये बैठेगी। C M C Ludhiana, C M C Ludhiana में आप जानते हैं यहाँ पे फ्रेंड उन्होंने C M C and C D C Ludhiana दोनों की मेडिकल डेंटल दोनों की साथ में दिए। तो आप जानते हैं फ्रेंड सी एम सी लुधियाना में जो फीस होती है वो सबसे कम जाती है, लेकिन इसकी जो कट ऑफ होती है वो हाई होती है। Ludhiana are allowed to charge, यहाँ पे जो फीस है आपकी six lakh sixty thousand fees होगी पर एनम, और इसमें फ्रेंड आपका टेन परसेंट इंक्रीमेंट होगा। बी डी एस के लिए आपकी फीस टू ट्वेंटी लाख है, बट एम बी बी एस के लिए सिक्स लाख सिक्सटी थाउजेंड होगी, open quota and minority quota both दोनों के लिए। ठीक है friend, open with ten percent increase in fees every year. आगे फ्रेंड कुछ यहाँ पे पॉइंट्स नोट हैं जिनके बारे में हम बात कर लेते हैं। ट्यूशन, यहाँ पे फ्रेंड ट्यूशन फीस से रिलेटेड ही उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है कि जो आपकी ट्यूशन फ़ी होगी वो किसको देनी है, कैसे देनी है। तो इसके उन्होंने यहीं पे बात की है कि सिक्स मंथ में पे करनी है, कैसे पे करनी है। और हॉस्टल मैस की फ्रेंड सीएमसी लुधियाना में हम बात कर लेते हैं तो आपका यहाँ पे एनुअली फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट होगा। जैसे कि आपका हम ऊपर बात कर रहे थे मैनेजमेंट में फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट होता है, ऐसा ही आपका हॉस्टल मैस में यहाँ पर भी फाइव परसेंट का इंक्रीमेंट है। और फ्रेंड आप सभी जानते हैं कि जो आपका हॉस्टल होते हैं ये आपकी फैसिलिटीज़ के बेस पे होते हैं कि आपका जो रूम है, जो आपका रूम आपको जिस रूम में आप रहेंगे वो एसी होना चाहिए, नॉन एसी होना चाहिए, शेयरिंग होना चाहिए, नॉन शेयरिंग होना चाहिए, उसके ऊपर सारा होता है। तो देखिए इन्होंने यहाँ पे A B C D E पांच कॉलम दिए हैं जिसमें उन्होंने रूम की फैसिलिटीज़ डिफाइन की हैं कि नॉन एयर कंडीशन, अगर नॉन एसी रूम है, एसी नहीं है, इंडिपेंडेंट रूम है तो sixteen thousand five hundred per year first year for single bedroom, single bedroom का लिए उन्होंने यहाँ पे ये अमाउंट बताया है। This be hike by maximum up to five percent of each subsequent year, five percent का यहाँ पे आपको फ्रेंड ईच सब्सिक्वेंट ईयर हो सकता है। स्पेशल रूम, ये फ्रेंड देखिए जैसे जैसे रूम की फैसिलिटीज़ बढ़ेंगी वैसे ही वैसे जो आपका अमाउंट है वो आपका यहाँ पे आ, वैसे वैसे बढ़ता जाएगा। तो देखिए यहाँ पे स्पेशल रूम की फैसिलिटी दी है, सिक्योरिटी एडवांस twenty seven thousand five hundred की आपकी जो है वो सिक्योरिटी है। Mess charges actual and to be manage by the student, mess charges का उन्होंने बताया है। रिजर्वेशन, रिजर्वेशन फ्रेंड की जो पंजाब में कैटेगरी है, चाहे वो स्टेट कोटा के हों या मैनेजमेंट कोटा के लिए हो, दोनों के लिए डिफरेंट कॉलम दिए हैं उन्होंने। कितना रिजर्वेशन मिलता है, तो जो एससी कास्ट है उनको ट्वेंटी फाइव परसेंट का, बीसी बैकवर्ड क्लासेस के लिए टेन परसेंट का, और backward area border area one percent is two percent का, और पीडब्ल्यूडी के जो कैंडिडेट होते हैं पर्सनस विद डिसेबिलिटी उनके लिए फाइव परसेंट का, और स्पोर्ट्स पर्सन के लिए वन परसेंट का। तो फ्रेंड इन्होंने यहाँ पे इसकी ये डिटेल दी है। अब हम आगे बात कर लेते हैं। यहाँ पे इन्होंने children, grand children of terrorist affected person, terrorist अगर टेररिस्ट अफेक्टेड कोई पर्सन है तो उनके चिल्ड्रन है, ग्रैंड चिल्ड्रन है, उनको वन परसेंट का, children grand children of skin riot affected person, skin riot affected person है तो उसके लिए भी यहाँ पे यहाँ पे एक परसेंट का आपका हैगा है। ठीक है फ्रेंड, आगे हम यहाँ पे बात कर लेते हैं। अब आपकी यहाँ पे ईडब्ल्यूएस कैटेगरी के लिए उन्होंने बताया है कि आपका कौन से परफॉर्मा में कौन से एक्ट के थ्रू आपकी सारी चीज़ें जो आनी चाहिए। टोटल नंबर सीट ऑफ यहाँ पे उन्होंने twenty twenty nine twenty session की दी हैं कि आपकी जो सीट्स थी वो क्या थी। इस पेज पे पूरा ये फ्रेंड डेंटल मेडिकल दोनों का है, इसलिए इसमें ज़्यादा है क्योंकि मेडिकल की इन्फॉर्मेशन के जस्ट बाद ही सेकंड जो है वो डेंटल की आपकी यहाँ पे डिटेल है। अब हम बात कर लेते हैं सीट की कि, कि टोटल सीट में से कितनी सीट कित कौन से आपके कोटे कोटे के लिए हैं। तो हंड्रेड परसेंट सीट में से फिफ्टी परसेंट सीट जो है वो गवर्नमेंट कोटा की हैं और जो अदर फिफ्टी परसेंट सीट हैं उनमें से management and minority and NRI quota में डिस्ट्रीब्यूट हैं। तो जो माइनॉरिटी कोटा है आपका मैनेजमेंट माइनॉरिटी कोटा, उसके लिए thirty five percent seats available हैं पंजाब में, और प्लस जो एनआरआई कोटा है एनआरआई कोटे के लिए फिफ्टीन परसेंट सीट है। और फ्रेंड इन फिफ्टीन परसेंट सीट का भी एनआरआई कोटे के लिए आगे उन्होंने ब्रीफ में दिया है कि आगे ब्रीफ में कितना ज़्यादा आपकी सीट है। Reservation in private institute university schedule caste के लिए, या फ्रेंड ऊपर वाला ये यहाँ पे प्राइवेट का इन्होंने डिस्कस किया है कि प्राइवेट के लिए किस कैटेगरी के लिए कितना रिजर्वेशन पंजाब में है। एससी के लिए ट्वेंटी फाइव परसेंट, बीसी के लिए टेन परसेंट, बैकवर्ड एरिया और बॉर्डर एरिया के लिए टू परसेंट, पीडब्ल्यूडी के लिए five percent, sports person. Friend Punjab, Punjab state में आपका एक स्पोर्ट्स कोटा भी चलता है जो कि स्पोर्ट्स पर्सनस के लिए होता है, तो इसमें वन परसेंट का आपका रिजर्वेशन यहाँ पर है। यही आपकी डिटेल है। वार्ड ऑफ डिफेंस पर्सनल यहाँ पे उन्होंने डिफाइन किया है कि इसमें कौन-कौन आते हैं। नॉन रेजिडेंट इंडियन, जिसकी अभी हम ऊपर बात कर रहे थे कि आपके जो कैंडिडेट हैं एनआरआई की सीट जो फिफ्टीन परसेंट है उनमें से भी कैसे यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है। तो आपकी फिफ्टीन परसेंट सीट में फ्रेंड देखिए सिक्सटीन सीट आ रही हैं, जिसमें से thirteen seat government medical college Patiala की दी गई हैं और बाकी की जो अदर हैं वो आपकी तीन सीट गवर्नमेंट डेंटल कॉलेज को दी गई हैं और आपकी Amritsar four seat government dental college, हाँ यहाँ पे उन्होंने आपकी अदर सीट यहाँ पे शो कर दी है। अब यहाँ पे कौन से एनआरआई कैंडिडेट यहाँ पे जा सकते हैं उसका उन्होंने बताया है। तो category one NRI children of N children of NRI who originally belong to the state of Punjab. तो एनआरआई वन फ्रेंड वो है, फर्स्ट कैटेगरी में वो आएंगे जो पंजाब से ही बिलोंग करते हैं, who originally belong to the state of Punjab, जो फर्स्ट एनआरआई होते हैं यहाँ पे उन्होंने हु जो पंजाब स्टेट से ही आपके बिलोंग करते हैं। NRI two who originally belong to an Indian state other that Punjab, अगर कि आप किसी अदर स्टेट से हैं, पंजाब के नहीं हैं, तो आप कैटेगरी टू में डिफाइन होंगे। यहाँ पे इन्होंने ये बताया है। इसके बाद फ्रेंड उन्होंने अपने नॉन रेजिडेंट के लिए बताए हैं कि नॉन रेजिडेंट्स कौन होते हैं। तो आप जानते हैं नॉन रेजिडेंट ऑफ इंडिया वो होते हैं जो कि आपके इंडिया के बाहर रहते हैं, जिसके थ्रू आपका एडमिशन होता है, जिसके लिए आपको अलग-अलग डॉक्यूमेंट्स की नीड होती है, चाहे वो आपका एम्बेसी हो, स्पॉन्सरशिप हो, चाहे रिलेशनशिप हो।
ये डेक्लेरेशन की डिटेल इन्होंने दी है कि जब आपको कॉलेज अलॉट हो जाएगा तो क्या-क्या उसमें डेक्लेरेशन वाली बातें हैं, ये सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पे फिल की हैं। तो फ्रेंड देखिए यही आपका नोटिस था कि आपके आज मॉर्निंग में आंसर की और O M R sheet, provisional answer की ओ एम आर शीट भी रिलीज़ हो चुकी है। आपका सेवन सितंबर की डेट भी आ चुकी है रिजल्ट की कि रिजल्ट आपका सेवन सितंबर तक आ जाएगा, सेवन सितंबर को आ जाएगा। तो फ्रेंड पंजाब ने अपना प्रोस्पेक्टस रिलीज़ कर दिया है, तो इसीलिए हमने आपको यहाँ पे इन्फॉर्म किया था कि क्या डिटेल है। अब हम आगे बात कर लेते हैं कि लास्ट ईयर की जो कट ऑफ थी वो क्या गई थी। कट ऑफ चाहे वो आपकी गवर्नमेंट की हो या आपकी प्राइवेट के कॉलेजेस के लिए कट ऑफ हो, वो वहाँ पे क्या गई थी। सो आइए फ्रेंड हम यहाँ पे एक बार कट ऑफ भी चेक कर लेते हैं। सो फ्रेंड्स पंजाब स्टेट की ये कट ऑफ है कि लास्ट ईयर आपकी क्या क्लोजिंग गई थी first second and mop up round को इंक्लूड करके। तो गवर्नमेंट के आपके जो पंजाब में M, M B B S के कॉलेज हैं, जी एम सी अमृतसर और आपका जी एम सी पटियाला हो गया, जी जी एस एम सी फरीदकोट का जो कॉलेज है, डी बी आर ए आपका एस I am S Mohali वाला कॉलेज इसकी, और प्लस प्राइवेट के आप जानते हैं आदेश कॉलेज है जिसमें दो कोटे चलते हैं, गवर्नमेंट कोटा एंड और सेकंड आपका मैनेजमेंट कोटा। पंजाब के प्राइवेट कॉलेज में फ्रेंड दो ही कोटे चलते हैं, एक management and first one is आपका state and second one is management. P I M Jalandhar और आपका नेक्स्ट है यहाँ पे जी ज्ञान सागर, ये भी आपका वेल वनूर का कॉलेज है, डी एम सी लुधियाना हो गया, S G R T minority college हो गया, सी एम सी लुधियाना, जिसकी हम अभी बात कर रहे थे कि ये जो है वो अलग अलग आपकी क्या कैटेगरी में बटा हुआ है, टू ए से लेके टू जी, जिसमें अलग अलग आपकी डिफरेंट डिफरेंट कैटेगरीज आती हैं। तो इसमें भी फ्रेंड आपके दो हैं। तो आइए अभी हम यहाँ पे बात कर लेते हैं क्लोजिंग की कि लास्ट ईयर क्या क्लोजिंग आपकी गई थी। तो जो ओपन है उनके लिए यहाँ पे फ्रेंड गवर्नमेंट कॉलेज की हम बात कर रहे हैं, तो ओपन कैटेगरी के लिए जनरल जो होते हैं 571 थी, वीसी के लिए 530 थी, ईडब्ल्यूएस के लिए 568, एससी के लिए 432, हैंडीकैप के चिल्ड्रन जो होते हैं हमारे उनके लिए 171, बॉर्डर एरिया जिसकी अभी अभी हम रिजर्वेशन की बात कर रहे थे 562, डिफेंस कोटा के लिए 292, एफएम फ्रीडम फाइटर जो होते हैं 296, बैकवर्ड एरिया जो बीए के कैंडिडेट होते हैं बीए उनके लिए 562, आर ए रियोस्ट अफेक्टेड जिसकी हम रिजर्वेशन की बात कर रहे थे रियोस्ट अफेक्टेड 490, टेररिज्म अफेक्टेड 392, पीपीजेके और स्पोर्ट्स कोटा की गवर्नमेंट की क्लोजिंग इन्होंने नहीं दी है और एनआरआई में 163 पे गवर्नमेंट सीट आपको यहाँ पे मिल गई थी कैंडिडेट को। प्राइवेट की बात करें तो फ्रेंड प्राइवेट में आदेश में बच्चों को सीट, कैंडिडेट्स को सीट मिल गई है प्राइवेट के आदेश कॉलेज में। क्लोजिंग एक बार देख लेते हैं। ओपन के लिए 374 थी, बीसी के लिए 188 थी और आपकी एससी के लिए 166 थी, बॉर्डर एरिया के लिए 372 थी, डिफेंस के लिए 310 थी, बैकवर्ड एरिया के लिए 369 और आर ए रियोस्ट अफेक्टेड के लिए 232, टेररिज्म अफेक्टेड के लिए 334 एंड जेके के लिए 304 और स्पोर्ट्स के लिए स्पोर्ट्स कोटा जिसकी हमने बात की थी 234। एनआरआई के लिए आपकी वन फोर्टी वन आपकी जो क्लोजिंग है वो गई थी प्राइवेट कॉलेज में। तो फ्रेंड देखिए यही पूरी क्लोजिंग थी वो आपकी गवर्नमेंट प्राइवेट दोनों की। फ्रेंड अभी सिर्फ यही नोटिस आया था, कोई अदर न्यू इन्फॉर्मेशन आएगी, डिटेल आएगी तो आपको EduACS के चैनल के थ्रू इन्फॉर्म कर दिया जाएगा। आप इस प्रोस्पेक्टस को और भी अगर BDS की भी डिटेल इसमें पढ़ना चाहते हैं तो फ्रेंड ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट कीजिए। विजिट करने के बाद आपको ये नोटिस जो है वो मिल जाएगा। ऑफिशियल वेबसाइट bfuhs.ac.in आपकी है। सो फ्रेंड NEET UG PG AYUSH से रिलेटेड और भी इन्फॉर्मेशन के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you for watching this video and friend all the very best for your NEET result.